नमस्कार एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर हम बात करेंगे आज के न्यू अपडेट के बारे में। यूपीपीएससी आयोग ने चार नोटिफिकेशन जारी किए हैं और क्या है उन नोटिफिकेशन में। इसके अलावा इलाहाबाद हाई कोर्ट आरओ का रिजल्ट ARO का आपका आ चुका है। सबसे पहले यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन है आयोग के विज्ञापन संख्या यहाँ पर लिखा हुआ है बाईस बारह दो हज़ार बीस के द्वारा विज्ञापित प्रवक्ता पुरुष महिला राजकीय इंटर कॉलेज परीक्षा 2020। आयोग द्वारा उक्त परीक्षा दिनांक 13 मार्च 2022 को संडे को दो सत्रों में पेपर इसका होना है। दो जनपद प्रयागराज लखनऊ में होगा, ठीक है। और प्रश्नगत परीक्षा हेतु छात्रों के प्रवेश पत्र आयोग की साइट पर उपलब्ध हैं, जाके आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा अपडेट, दूसरा यहाँ पर आपका अपडेट है कि लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश के निर्णय के अनुपालन में सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा समान चयन परीक्षा 19 और 20 की प्रारंभिक परीक्षा की अंतिम उत्तर कुंजी दो तीन दो हज़ार बाईस को जारी की जा रही है। उक्त उत्तर कुंजी के जारी करने में तकनीकी व्यवधान के कारण कुछ विलंब हुआ है, किंतु भविष्य में परीक्षा की शुचिता, वैधानिकता और ये सब देखते हुए समय से जारी किया जाएगा। तो ऐसा है कि चुल्लू भर पानी में डूब मरिए, इस तरह का नोटिफिकेशन जारी मत करिए, ठीक है। टाइम पर आपसे अगर कुछ नहीं होता है तो मत करिए, क्योंकि आप या तो बच्चों का जो है बच्चों को उल्लू बनाते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं, एक ढंग से आपसे एक भर्ती नहीं होता है आयोगों से। यानी कि टाइम पर अगर आप किसी भी चीज़ को जारी नहीं करते हैं तो आप कर क्या रहे हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर ये बेवकूफ़ बनाने का बस इनका पूरा ये तरीका है। इस तरह का नोटिफिकेशन बाद में लॉलीपॉप के लिए दे देना, इसका क्या मतलब है। अगला यहाँ पर आपका एक और नोटिफिकेशन है कि सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2020 जो दिनांक 11 अक्टूबर 2020 को प्रदेश के 19 जनपदों के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर संपन्न कराई गई थी का परिणाम घोषित किया जा चुका है। और प्रारंभिक परीक्षा की अंतिम उत्तर कुंजी आयोग की वेबसाइट पर दो तीन दो हज़ार बाईस से बारह तीन दो हज़ार बाईस तक छात्रों के लिए यहाँ पर उपलब्ध है। और इस संबंध में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत पृथक से आवेदन प्रस्तुत न किया जाए। तो यानी कि जब इन पे पड़ा है प्रेशर, तब ये थोड़ा बहुत ये काम ये उन्होंने किया है। सबसे पहली बात, अगर पेपर होता है, पेपर का आप जो है उत्तर कुंजी जारी करिए साफ साफ अच्छे तरीके से, उसका पूरा कट ऑफ बताइए, हर एक प्री का मेंस का सारा कुछ, ठीक है। ये अपने मन से ही सारा कुछ कर देते हैं, किसी को पता नहीं होता कि क्या कट ऑफ गया है, कितने कट ऑफ पे सिलेक्शन हुआ है, कुछ पता नहीं होता है, ठीक है। तो ये आयोग आयोग जो है ये बहुत ही ज़्यादा छात्रों को बेवकूफ़ बनाता है और ये पता नहीं ऐसा क्यों करता है, आज तक ये बात इनकी समझ में आई नहीं है। तो इस तरीके से यहाँ पर आयोग के द्वारा चार नोटिफिकेशन ये जारी किए गए हैं, ठीक है, जहाँ पर इन्होंने अपना इसी तरह का कुछ सिस्टम यहाँ पर दिया है, यानी कि चीज़ों को जारी किया है। तो ये तो यहाँ पर इनकी हालत है, इन्होंने चार नोटिफिकेशन आज यहाँ पर जारी किया। इसके अलावा एक चीज़ और आपकी आज की इम्पोर्टेंट है कि Allahabad high court Allahabad high court आपका जो पेपर हुआ है आर ओ ए आर ओ का, उसका परिणाम जारी हुआ है। तो आप लोग अपना चेक कर सकते हैं कि किसका हुआ है और किसका यहाँ पर नहीं हुआ है। Take care, thank you.